प्रिय विद्यार्थियों, मैं Ranvijay Pandey, Deoria senior secondary school Deoria के ऑनलाइन कक्षा में आप सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आइए आज हम लोग कक्षा सात संस्कृत रुचिरा के अंतर्गत आने वाले पंचमः पाठ है, पांचवें पाठ पंडिता रमाबाई, विदुषी रमाबाई पाठ की व्याख्या का अध्ययन करेंगे। तो जैसा कि ये नाम से ही इनके प्रकट हो रहा है, इन्होंने स्त्री शिक्षा के क्षेत्र में अग्रगणी काम किया है। तब के समय में महिलाओं को शिक्षा ना के बराबर दी जाती थी और इन्होंने अपने इसी कार्य से, अपने इसी योगदान से आज स्मरणीय हैं। तो आइए इनके इस पाठ का अध्ययन करते हैं। स्त्री शिक्षा क्षेत्रे अग्रगण्या पंडिता रमाबाई अठारह सौ अट्ठावन ख्रीष्टाब्दे जन्म अलभत। देखिए, स्त्री शिक्षा के क्षेत्र में अग्रगणी पंडिता रमाबाई अर्थात विदुषी रमाबाई अठारह सौ अट्ठावन तमे ख्रीष्टाब्दे, तो तमे ख्रीष्टाब्दे ईस्वी सन अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी में जन्म अलभत, जन्म लिया, अलभत प्राप्त किया अर्थात जन्म हुआ। आगे देखेंगे, तस्या पिता अनंत शास्त्री डोगरे, माता च लक्ष्मीबाई आस्ताम। तस्य पिता, तस्याः पिता, यहाँ देखेंगे उनके पिता अनंत शास्त्री डोगरे, माता च लक्ष्मीबाई आस्ताम और माता लक्ष्मीबाई थी। तस्मिन् काले स्त्री शिक्षाया, देखिए तस्याः पिता, उनके पिता अनंत शास्त्री डोगरे, अनंत शास्त्री डोगरे, माता च और माता लक्ष्मीबाई आस्ताम, लक्ष्मीबाई थी। तस्मिन काले, तस्मिन माने उस, काले माने समय में, उस समय में स्त्री शिक्षाया स्थिति चिंतनीय आसीत। स्त्री शिक्षा की स्थिति बहुत ही शोचनीय थी। चिंतनीय आसीत शोचनीय, चिंतनीय माने शोचनीय, आसीत माने थी। कह रहे हैं उस समय में स्त्री शिक्षा की स्थिति बहुत ही शोचनीय थी। स्त्रीणां कृते संस्कृतं शिक्षणं प्रायः प्रचलितं न आसीत्। देखिए स्त्रीणां कृते महिलाओं के लिए संस्कृत शिक्षणम, संस्कृत का अध्ययन, संस्कृत का अध्ययन, शिक्षण माने संस्कृत का ज्ञान, प्रायः प्रचलितं न आसीत्, प्रायः प्रचलित नहीं था, चलन में नहीं था, अर्थात स्त्रियों को जो है संस्कृत की शिक्षा नहीं दी जाती थी। यहाँ देखिए तस्मिन् काले स्त्रिया स्त्री शिक्षाया स्थिति चिंतनीया आसीत्। स्त्रीणाम उस समय में स्त्री शिक्षा की स्थिति बहुत शोचनीय थी। स्त्रीणाम कृते संस्कृत शिक्षण प्रायः स्त्रियों के लिए संस्कृत का अध्ययन करना प्रायः प्रचलित न आसीत्, प्रायः प्रचलित नहीं था। प्रायः अर्थात वह चलन में नहीं था कि स्त्रियों को, महिलाओं को जो है वह संस्कृत की शिक्षा दी जाए। किंतु डोगरे रूढ़िबद्धाम धारणाम परित्यज्य, किंतु डोगरे रूढ़िबद्धा पहले से चली आ रही परंपरा, उसको कहा जाता है रूढ़िबद्ध, मतलब पहले से जो चली आ रही पुरानी परंपराओं को, धारणाम परित्यज्य, परंपराओं को परित्यज्य छोड़कर स्वपत्नी, स्व माने अपनी पत्नी, पत्नी को संस्कृतम अध्यापयत, संस्कृत का अध्ययन कराया या संस्कृत पढ़ाया। देखिए कह रहे हैं किंतु डोगरे रूढ़िबद्धा, ये डोगरे कौन है? तो अभी आपने ऊपर पढ़ा कि अनंत शास्त्री डोगरे, तस्य पिता, तस्याः पिता अनंत शास्त्री डोगरे, इनके पिता अनंत शास्त्री डोगरे थे और माता लक्ष्मीबाई थी। अर्थात डोगरे महोदय ने रूढ़िबद्धा पहले से चली आ रही परंपरा का त्याग करके, छोड़ करके अपनी पत्नी अर्थात लक्ष्मीबाई को जो है संस्कृत शिक्षा ग्रहण कराया या संस्कृत पढ़ाया। एतदर्थं स समाजस्य प्रताड़नाम अपि असहत, इसके लिए वह, एतदर्थम इसके लिए वह, स समाजस्य वह समाज, समाजस्य समाज के प्रताड़नाम अपि प्रताड़ना को अर्थात उलाहनों को उनके जो है ए, कि मतलब भरा भला बुरा कहने लगे रोज लोग कि देखिए ये एक ऐसा है, इसको इनको भला बुरा कहा और करे प्रताड़नाम एतदर्थम स समाजस्य प्रताड़नाम अपि असहत, इसके लिए वह समाज की प्रताड़ना अर्थात बुराइयों को भी सहे। कहने आशय कि जो भला भला बुरा उनको कहे वह सहते गए। तो कह रहे एतदर्थम स समाज से प्रताड़नाम अपि असहत, इसके लिए वह समाज के प्रताड़ना को भी सहे। अनंतरम रमा अपि स्वयं मातुम मातुः संस्कृत शिक्षा प्राप्तवती। अनंतर इसके बाद रमा अपि रमा भी, देखिए अनंतरम इसके बाद रमा अपि रमा भी स्वमातुम स्वमातुः अपनी माता से संस्कृत शिक्षा प्राप्त होती, अपनी माता से संस्कृत शिक्षा का अध्ययन किया। प्राप्त होती प्राप्त किया अर्थात अध्ययन किया। कालक्रमेण रमया पिता विपन्न संजात, कह रहे समय के अनुसार, समय के कालक्रमेण, काल माने समय, समय के चक्र के घूमने के साथ या समय के परिवर्तन के साथ रमया पिता विपन्न संजात, रमया रमाया पिता विपन्न संजात, रमा के पिता निर्धन हो गए, विपन्न घने गरीब हो गए। करे तस्या पितरो ज्येष्ठ भगिनी च दुर्भिक्ष पीड़िता दिवंगता। देखिए कह रहे हैं तस्या पितरो अर्थात उनके माता पिता, ज्येष्ठ भगिनी च दुर्भिक्ष पीड़िता दिवंगता, अर्थात उनके माता पिता की ज्येष्ठ भगिनी माने बड़ी बहन च च दुर्भिक्ष पीड़िता दिवंगता, अकाल से पीड़ित होकर दिवंगता मर गई। दुर्भिक्ष पीड़िता, दुर्भिक्ष अकाल से पीड़ित। उस समय उस कुछ समय के बाद जो है वहाँ भयंकर अकाल पड़ा, महाराष्ट्र में ये भयंकर अकाल पड़ा और उसमें जो है इनके माता पिता की जो ज्येष्ठ पुत्री थी वो जो है वह मर जाती है। और माता पिता और ज्येष्ठ भगिनी, देखिए तस्या पितरो ज्येष्ठ भगिनी च दुर्भिक्ष पीड़िता दिवंगता, इनके जिसके कारण तस्या उनके माता पिता और ज्येष्ठ बड़ी बहन दुर्भिक्ष पीड़िता दिवंगता, दुर्भिक्ष अकाल से पीड़ित होकर मर गए। दिवंगता माने मर गए। तदनंतरम रमा स्वज्येष्ठ भ्राता स पद्भ्याम समग्रम भारतम अभ्रमत। तदनंतरम इसके बाद रमा स्वज्येष्ठ भ्राता अपने बड़े भाई के साथ, सह माने साथ, पद्भ्याम पैर से ही पैदल चलकर समग्रम भारत भारतम अभ्रमत, संपूर्ण भारत का भ्रमण किया। कह रहे हैं इसके बाद रमा अपने बड़े भाई के साथ पैदल ही संपूर्ण भारत भ्रमण किया या संपूर्ण भारत में घूमी। समग्रम भारतम अभ्रमत अर्थात संपूर्ण भारत में घूमी। भ्रमण का क्रमे स कोलकाता प्राप्ता। भ्रमण का भ्रमण क्रमे घूमते समय सामान्य वह भ्रमण क्रमे घूमते समय वह कोलकाता प्राप्ता, कलकत्ता पहुंची। प्राप्त माने प्राप्त हुई या कलकत्ता को प्राप्त हुई या कलकत्ता पहुंची। संस्कृत वैदुष्येण सा तत्र पंडिता सरस्वता सरस्वती सरस्वती च इति उपाधिभ्याम विभूषिता। कह रहे हैं संस्कृत वैदुष्येण सा संस्कृत की विद्वत्ता या कह दीजिए कि संस्कृत की विद्वता के कारण सा तत्र वह वहाँ पंडिता सरस्वती च इति उपाधि उपाधिभ्याम विभूषिता। कह रहे पंडिता और सरस्वती इन उपाधियों से विभूषित हुई। तत्रैव सा ब्रह्म ब्रह्म समाजेन प्रभाविता।
तत्रैव वहीं वहीं वह वहीं वह ब्रह्म समाजेन प्रभाविता, ब्रह्म समाज से प्रभावित हो, हुई। वेदाध्ययनम अकरोत्। कह रहे हैं, वहीं वह ब्रह्म समाज से प्रभावित होकर, ब्रह्म समाजेन, ब्रह्म समाज से प्रभाविता, प्रभावित होकर वेदाध्ययनम अकरोत्, वेदों का अध्ययन किया। पश्चात स स्त्रीणां कृते वेदादीनां शास्त्राणां शिक्षायै आंदोलन प्रारब्धवती। कह रहे पश्चात इसके बाद स वह स्त्रीणां कृते स्त्रियों के लिए वेदादीनां शास्त्राणां, वेद आदि शास्त्रों, शास्त्राणां मतलब वेद आदि शास्त्रों को शिक्षायै पढ़ने के लिए या ज्ञान प्राप्त करने के लिए आंदोलन प्रारब्ध होती, आंदोलन प्रारंभ किया। अर्थात कहने का आशय है, इसके बाद वह स्त्री स्त्रियों के लिए वेद शास्त्र आदि की शिक्षा प्राप्त करने के लिए आंदोलन प्रारब्ध किया। अर्थात तब के समय में स्त्रियों को जो है वेद आदि शास्त्रों का अध्ययन करना उचित नहीं था, नहीं करने देते थे। इसलिए इन्होंने आंदोलन प्रारंभ किया कि स्त्रियाँ भी वेद शास्त्र पढ़ सकती हैं। तो वही यही कह रहे पाश्चात्य स्त्रीणाम कृते, इसके बाद वह स्त्रियों स्त्रियों के लिए वेद आदि नाम शास्त्राणाम, वेद आदि शास्त्रों की शिक्षा प्राप्त करने के लिए आंदोलन प्रारब्ध होती, आंदोलन प्रारब्ध होती, आंदोलन प्रारंभ किया। 1880 तमे ख्रीष्टाब्दे देखेंगे 1880 तमे तमे ख्रीष्टाब्दे स विपिन बिहारी दासेन स स बांकीपुर न्यायालय विवाहम अकरोत्। देखिए 1880 ईस्वी में 1880 ईस्वी में स वह विपिन बिहारी दासेन सह, विपिन बिहारी दास के साथ वह स, साथ बांकीपुर न्यायालय बांकीपुर न्यायालय में विवाहम अकरोत्, विवाह किया, अर्थात विवाह कर लिया। कह रहे हैं कि यहाँ बता रहे हैं कि 1880 ईस्वी में वह विपिन बिहारी दास के साथ बांकीपुर न्यायालय में विवाह किया, विवाह कर लिया। सार्धैक वर्षात अनन्तरं तस्या पति दिवंगता। डेढ़ वर्ष के बाद, सार्धैक वर्षात, सार्ध माने आधे और एक, अर्थात एक और आधा, अर्थात डेढ़ वर्ष के अनंतर बाद तस्या पति दिवंगत, उनके पति की मृत्यु हो जाती है। दिवंगता अर्थात डेढ़ वर्ष के बाद उनके जो पति विपिन बिहारी दास की मृत्यु हो जाती है।
तदनंतरं स पुत्र्या मनोरमया सह जन्मभूमि महाराष्ट्रं प्रत्यागच्छत्। देखिए, तदनंतरं सा इस, इसके बाद वह पुत्र्या मनोरमया सह पुत्री मनोरमा के साथ, अर्थात इस डेढ़ वर्ष के अंतराल में उनको एक पुत्री पैदा हुई। तो कह रहे हैं तदनंतरम स, इसके बाद वह पुत्र्या मनोरमया सह पुत्री मनोरमा के साथ जन्मभूमि महाराष्ट्रम प्रत्यागच्छत, जन्मभूमि महाराष्ट्र चली आई, वापस आ गई। अब तक वह कलकत्ता रही, किंतु पति की मृत्यु के बाद जो है वह पुनः महाराष्ट्र जन्मभूमि महाराष्ट्रम प्रत्यागच्छत, अपनी जन्मभूमि महाराष्ट्र वापस आ गई। नारीणाम सम्मानाय शिक्षायै च स स्व स्वकीयं जीवनम अर्पितवती। कह रहे हैं कि नारीणाम सम्मानाय, स्त्रियों के सम्मान के लिए, शिक्षायै और शिक्षा के लिए स स्वकीयं जीवनम अर्पित अर्पितवती। स माने वह, स्वकीयं माने अपना जीवनम जीवन अर्पितवती, अर्पित कर दिया। देखिए कह रहे हैं नारीणाम सम्मानाय, स्त्रियों के सम्मान के लिए, शिक्षायै च और शिक्षा के लिए वह अपना जीवन समर्पित कर दिया। किसने कर दिए? मतलब रमाबाई ने स्त्रियों के सम्मान के लिए और स्त्रियों की शिक्षा के लिए अपना जीवन समर्पित कर दी। हंटर शिक्षा आयोग आयोगस्य समक्षं नारी नारी शिक्षा विषये स स्वमतं प्रस्तुतवती। देखिए, हंटर शिक्षा आयोगस्य समक्षम, हंटर शिक्षा आयोग के समक्ष सामने नारी नारी शिक्षा विषय, नारी के शिक्षा के विषय में, नारी शिक्षा के विषय में स स्वमतम प्रस्तुतवती, वह अपने मत को प्रस्तुत की, वह अपने मत को प्रस्तुत की। स उच्च शिक्षार्थम इंग्लैंड देशम गतवती, वह उच्च शिक्षा के लिए इंग्लैंड देश गई। देखिए, सा उच्च शिक्षार्थम इंग्लैंड देशम गतवती, वह उच्च शिक्षा के लिए इंग्लैंड देश, उच्च शिक्षा माने आगे की पढ़ाई के लिए जो डिग्रियाँ भारत में नहीं थी उन डिग्रियों को, उन शिक्षा को ग्रहण करने के लिए वह इंग्लैंड गई। तत्र ईसाई धर्मस्य स्त्री विषयक उत्तम विचारैः प्रभाविता जाता। देखिए, तत्र ईसाई धर्मस्य, वहाँ ईसाई धर्म, धर्मस्य, धर्म के स्त्री शिक्षा विषय कई, स्त्री शिक्षा के विषय में उत्तम विचार उत्तम विचारों से प्रभाविता जाता, प्रभावित हुई। देखिए, कह रहे हैं तत्र ईसाई धर्मस्य, वहाँ ईसाई धर्म के स्त्री विषय के उत्तम विचारों से प्रभावित हुई।
वहाँ अर्थात इंग्लैंड में, इंग्लैंड जब गई तो वहाँ ईसाई धर्म के बारे में सुना कि ईसाई धर्म में जो है स्त्रियों के विषय में उत्तम विचार हैं, स्त्रियों के विषय में उत्तम विचार है, इससे वह प्रभावित हुई। देखिए कह रहे हैं तत्र ईसाई धर्मस्य स्त्री विषय कई उत्तम विचारैः प्रभाविता। वह वहाँ ईसाई धर्म धर्म के स्त्री विषय के उत्तम विचारों से प्रभावित हुई। तो आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को, और मुझे उम्मीद है कि आप जो है आपको समझ में आया होगा, और जिनको ना समझ में आया हो वह जो है फ़ोन करके मैसेज करके पूछ सकते हैं। तो धन्यवाद आप लोगों को, आज के लिए इतना ही।